हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। आप लोग सभी का हमारे यूट्यूब चैनल EDUFIBER पे स्वागत है मेरे दोस्तों। तो मेरे भाई, मेरे चाहने वाले और मेरे बच्चे, आप लोग सभी को पता है कि 30 April को Jharkhand Polytechnic 2023 का Exam होने वाला है। तो आज चलने वाली है पूरा मैराथन क्लास। आज एकदम इतना घंटे क्लास लूंगा, इतना घंटे क्लास लूंगा कि जिसे पढ़कर तुम आसानी से Physics में 50 में 50 ला सकते हो, एक नंबर भी नहीं कमेगा। क्योंकि आप लोग को पता है कि मैं करता हूं वादा और पढ़ाता हूं पहले से ज्यादा। तो मेरे दोस्त, मेरे भाई और मुझे चाहने वाले मेरे प्यारे बच्चे, जितने लोग आज इस वीडियो को देख रहे होंगे, मेरे दोस्त आप लोग एक काम जरूर करना, बढ़िया से देखना, शुरू से अंत तक देखना, क्योंकि वीडियो बहुत ही बेहतरीन बना के आपको देने वाला हूं और इसमें ऐसी क्लास करवाने वाला हूं, ऐसी क्लास करवाने वाला हूं जो आपके Exam में सीधे तौर पर आने वाले हैं। तो नो लेट नो वेट, चलते हैं जल्दी से क्लास को क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो देखिए आपके स्लाइड में पहला जो क्वेश्चन है प्यारे मित्र, उसमें बोल रहा है अवतल लेंस के सामने, अवतल लेंस के सामने रखी वस्तु का प्रतिबिंब सदैव होता है। आप लोग बताइए तो अवतल दर्पण में प्रतिबिंब कैसा होता है? आभासी एवं सीधा, वास्तविक एवं सीधा, आभासी और उल्टा, वास्तविक एवं उल्टा। यानी कहने का मतलब है कि virtual and erect, real and erect, virtual and inverted, real and inverted. The image of an object placed in in front of a concave lens is always. Concave lens में जब हम किसी वस्तु को रखते हैं तो जो इमेज बनता है वो कॉनकेव लेंस में क्या बनता है? आभासी बनता है और सीधा बनता है, क्योंकि जिस साइड हम लोग ऑब्जेक्ट को रखते हैं इमेज उसी साइड बनता है। और लेंस में अगर इमेज उसी साइड बनता हो तो हम बोलेंगे आभासी बन रहा है। और क्या बन रहा है मेरे दोस्त? सीधा बन रहा है। क्लियर है मेरे प्यारे मित्र, मेरे चाहने वाले मेरे प्यारे बच्चे? तो 84 का हो जाएगा option number A will be the right answer. सभी लोग शुरू से लेकर लास्ट की तरफ जाते हैं, हम लोग लास्ट से लेके शुरू तरफ, शुरू की तरफ चलेंगे। तो 84 का आंसर ये हो गया। अब हम लोग आएंगे 84 के बाद 83 में। तो ये देखिए क्वेश्चन नंबर 83 है, अवतल लेंस की फोकस दूरी होती है। क्या आपको पता है कि अवतल लेंस की फोकस दूरी होती है? ऋणात्मक, धनात्मक, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं, negative, positive, both A and B, none of these. चलिए इंग्लिश में भी पढ़ लेते हैं। What is the focal length of a concave lens? Concave lens की फोकस लेंथ क्या होती है? आप लोग सभी को पता है कि कॉनकेव लेंस की फोकस लेंथ क्या होती है? निगेटिव होती है। और अगर आपसे पूछा जाए मेरे प्यारे मित्र, मेरे प्यारे भाई, कि पावर क्या होगा, तो आपको वो भी बोलना है कि पावर भी क्या होती है? निगेटिव होती है। यानी कि जो क्षमता होती है है ना, जो क्षमता होती है अवतल लेंस का वो भी क्या होती है, निगेटिव होती है। तो मुझे उम्मीद है कि आप इस चीज को समझ पा रहे होंगे। क्वेश्चन नंबर बेरासी की तरफ बढ़ेंगे, नो लेट नो बेट के साथ। ये है देखिए क्वेश्चन नंबर 82। आइए 82 में देखते हैं। लिखा है कि formula of spherical lenses are, spherical lens का क्या फॉर्मूला होता है? गोलीय लेंसों का सूत्र होता है, क्या होता है? तो लेंस में होता है वन बाई यू, लेंस में क्या होता है मेरे दोस्त, वन बाई यू माइनस का one by V equal to होता है वन बाई एफ। क्या होता है? ये होता है, तो ये बिल्कुल क्या है, गलत है। होता है one by V minus one by U equal to होता है वन बाई एफ, यानी option number C will be the right answer of this question. Clear है मेरे भाई, मेरे दोस्त, मेरे चाहने वाले? झारखंड पॉलिटेक्निक हुआ धुआं धुआं कर देंगे। कैसे कैसे कर देंगे? धुआं धुआं। कहाँ? यहाँ। अगर तुम आज शुरू से अंत तक नहीं पढ़ा बेटा पछताओगे एग्जाम देने के बाद, और ज्यादा दिन में जल्द नहीं पछताओगे, बस परसों में पछता जाओगे। इसलिए वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखना। चलिए क्वेश्चन नंबर 81, ये देखिए क्वेश्चन नंबर 81 बोल रहा है किसी बीम का अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब आभासी, सीधा तथा बीम से बड़ा पाया गया, वस्तु की स्थिति कहाँ होनी चाहिए? If an object reflects all colour and observes none it will. ये इसका हिंदी, इसका इंग्लिश जो है वो गलत है मेरे बारे में। तो बताइए कैसा होना चाहिए? आभासी, सीधा और बीम से बड़ा। कौन सा दर्पण है? अवतल दर्पण। तो कहाँ रखोगे? तो आप रखोगे पी और एफ के बीच में, है ना। पी किसको बोलते हैं? पोल को, और एफ किसको बोलते हैं? फोकस को। तो कहाँ रखेंगे? दर्पण के ध्रुव और प्रमुख फोकस के बीच, यानी कि D will be the right answer of this question. English में ध्यान मत देना, ये जो इंग्लिश लिखा हुआ है ना ये मेरे दोस्त ये गलत लिखा हुआ है। क्लियर है? आप लोग भी समझते होंगे क्योंकि आप लोग भी एक अच्छे इंसान हो, मैं तो उम्मीद यही करता हूँ, है ना। यही उम्मीद के कारण तो मैं तुम लोग को दबा दबा के पढ़ा रहा हूँ। झारखंड पॉलिटेक्निक को करेंगे टाटा बाय बाय परसों एग्जाम देने के बाद, लेकिन परसों से पहले क्लास को एब्सेंट मत करना, वीडियो को शुरू से अंत तक देखना। क्लियर है? चलिए ये रहा अगला नंबर 80 नंबर क्वेश्चन। 80 नंबर क्या है? तारों का टिमटिमाना होता है, twinkling of a star is due to. तारे का टिमटिमाना, तारा टिमटिमा रही है, यानी कि उसका मतलब हुआ कि उसके पोजीशन में क्या आ रहा है? बदलाव। मेरे प्यारे मित्र, मेरे प्यारे चाहने वाले मेरे भाइयों, अगर कभी भी तुमसे क्वेश्चन पूछा जाए, है ना, किससे रिलेटेड? पोजीशन में बदलाव से रिलेटेड, तो आप बोलोगे कि सर इसका आंसर होगा क्या? तो अपवर्तन होगा। क्या होगा आंसर? अपवर्तन। तो भाई आप अपवर्तन कहाँ पर लिखा हुआ है? ये तो परावर्तन लिखा हुआ है, ये तो छितराव लिखा हुआ है, इनमें से कोई नहीं। Option number A will be the right answer, यानी कि तारों द्वारा प्रकाश के वायुमंडलीय अपवर्तन के द्वारा ऐसा होता है। Atmospheric refraction of light from star. तो तारे क्यों टिमटिमाते हैं? तो वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण, है ना। जैसे अगर आपसे ये पूछा जाए कि पानी से भरी बाल्टी का कम गहरा दिखाई देना, तो चेंज इन पोजीशन हुआ। लिखा जाएगा कि पानी से भरी बाल्टी में लोहे का एक छड़ को डाला जाता है तो छड़ मुड़ा हुआ प्रतीत होता है, तो चेंज इन पोजीशन की बात हो रही है, इसका भी आंसर वही दोगे। अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए कि पानी से भरी बाल्टी में सिक्के का ऊपर उठा हुआ दिखना, है ना, ऊपर उठा हुआ दिखना, यानी कि पोजीशन में क्या दिख रहा है, बदलाव। तो पोजीशन में बदलाव जब भी दिखेंगे मेरे प्यारे मित्र, मेरे चाहने वाले, है ना, झारखंड के प्यारे स्टूडेंट्स, तो आपका राइट आंसर क्या होगा, अपवर्तन। क्लियर है? तो इसका क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो गया, अपवर्तन, है ना। 80 का क्या हो गया, अपवर्तन। चलिए अब हम आएंगे 79 में। A boy is standing in front of a plane mirror at a distance of 3 meter. 3 मीटर की दूरी पर क्या है, खड़ा है। From it what is the distance between the boy and his image. Clear है? एक लड़का समतल दर्पण के सामने उससे 3 मीटर की दूरी पर खड़ा है, है ना। यहां पर लड़कियां नहीं होगा, लड़का होगा मेरे दोस्त, लड़का, लड़का और उसके प्रतिबिंब के बीच की दूरी कितनी होगी? लड़का और उसके प्रतिबिंब के बीच की दूरी पूछा है। तो भाई ये अगर इमेज है, ये हमारा क्या है, मिरर, हम इससे 3 मीटर दूरी पर खड़ा है, तो ये हम है, हमारा इमेज भी, ये हमारा क्या है, इमेज, तो इमेज भी 3 मीटर की दूरी पर बनेगा। तो ये लड़का और ये लड़का का इमेज के बीच की दूरी कितनी हो जाएगी, 6 मीटर, यानी option number C will be the right answer of this question. चलिए क्वेश्चन नंबर 78 की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर 78 क्या है। वाहनों के अग्रदीप में होते हैं, क्या होते हैं? उत्तल दर्पण, अवतल दर्पण, समतल दर्पण या उपरोक्त सभी। Vehicles headlight are, vehicles headlight में क्या होते हैं? गाड़ी के हेडलाइट की अगर बात बोले, यानी कि अग्रदीप की बात बोले, तो आपका राइट आंसर होगा अवतल मिरर, अवतल दर्पण, ठीक है। और अगर गाड़ी के साइड मिरर की बात हो, रियर व्यू मिरर की बात हो, यानी पश्च दृश्य दर्पण की बात हो, तो उत्तल दर्पण। तो यहाँ पर हेडलाइट की बात कर रहा है, तो हमारा आंसर हो जाएगा option number B will be the right answer of this question. चलिए क्वेश्चन नंबर 77 की ओर बढ़ते हैं। If the object is at C, C पर कोई ऑब्जेक्ट है, in front of a concave mirror, concave mirror के पास, where would be the image of the object formed.
अगर कोई वस्तु एक अवतल शीशे के सामने सी पर रख दी जाए तो उसका प्रतिबिंब कहां बनेगा? कहां बनेगा बताओ? सी पर रखा गया है। आप लोग को सभी को क्लासरूम में बताया था, बताया था कि नहीं? ईमानदारी से कमेंट करके बताओ, बताया था कि नहीं? बोलोगे यस गुरुदेव, आपने तो क्लास में बताया था कि अगर अवतल दर्पण में किसी वस्तु को सी पर रखते हैं तो उसका प्रतिबिंब भी सी पर बनता है और वस्तु के समान साइज का बनेगा। तो देखते हैं कहां पर बनेगा, तो भाई सी पर ही बनेगा, यानी option number D will be the right answer of this question. बोलो क्लियर है कि नहीं? कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताओ, क्या तुम्हें समझ में आ रही कि नहीं? ईमानदारी से बताना और वीडियो को शुरू से अंत तक देखना। और वीडियो अगर अच्छी लगी है लगी है चैनल पे जितने लोग नए आए हैं, वीडियो अगर अच्छी लग रही होगी तो वीडियो को क्या करना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना चैनल को और ज्यादा से ज्यादा लोगों को फॉरवर्ड कर देना, क्योंकि 30 तारीख को एग्जाम है तो 30 तारीख को भलाई हो जाएगा और बच्चे डिप्लोमा में क्या कर लेंगे, सरकारी कॉलेज में एडमिशन ले लेंगे, है ना। देखा है पहली बार क्या तुम्हारे आंखों में प्यार, कैसे? ऐसे, कैसे? ऐसे। चलिए तो अगला हम बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 76 में। ये देखिए क्वेश्चन नंबर 76 है और देखिए क्या आंसर होता है इसका। What type of lens is used in far sightedness और प्रेसबायोपिया? जरा दृष्टि दोष में किस प्रकार के लेंस का उपयोग किया जाता है? उत्तल कन्वेक्स, अवतल कॉन्केव, बाईफोकल है ना, बेलनाकार सिलेंड्रिकल, किसका इस्तेमाल होता है मेरे दोस्त, मेरे प्यारे बच्चे? कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताइए कि क्वेश्चन नंबर 76 का क्या आंसर होगा। तो मेरे दोस्त, मेरे भाई और मेरे चाहने वाले बच्चे, इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी कि जरा दृष्टि दोष में हम लोग बाईफोकल लेंस का, चश्मे का इस्तेमाल करके अपने दृष्टि दोष को क्या करते हैं, ठीक करते हैं। उसके बाद दिखती है कैसे, अच्छी। तो अगर चाहते हो अच्छी देखना तो भाई लगाओ एक ऐसा चश्मा जिसमें हो क्या, bifocal lens. SI unit of power of a lens is, lens की शक्ति की एसआई इकाई है, क्या होता है? मीटर, डायोप्टर, सेंटीमीटर, स्टेरेडियन। तो आप लोग सभी को पता है कि पावर ऑफ जो लेंस होते हैं प्यारे मित्र, वो होता है डायोप्टर। क्या होते हैं? डायोप्टर, यानी option number B will be the right answer of this question. ना लेट करना ना वेट करना बेटा, दबा के पढ़ना, क्योंकि आज लेने वाला हूं मैराथन क्लास। आज भी होगी तेरा मैराथन क्लास, कल भी होगा मैराथन क्लास, एकदम दबा के लेंगे। तुम्हारा काम है वीडियो को बढ़िया से पढ़ना, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ सबको बर्बाद करने वाले हैं, है ना, इसलिए ईमानदारी के साथ पढ़ो, है ना। और झारखंड पॉलिटेक्निक को करो टाटा बाय बाय।
चलिए 74 में आते हैं। The human eye can focus objects at different distances by adjusting the focal length of the eye lens. This is called, क्या कहलाता है? Presbyopia, accommodation, near sightedness, far sightedness. अवतल, सॉरी, आंख के लेंस की फोकस लंबाई को समायोजित करके विभिन्न दूरी की वस्तुओं पर मानव आंख केंद्रित कर सकती है, इसे क्या कहते हैं? इसे बोलते हैं एकोमोडेशन, या फिर इसे क्या बोलते हैं? सुविधा। यानी option number B will be the right answer of this question. मेरे दोस्त, मेरे भाई और मेरे चाहने वाले झारखंड के नौजवान साथियों, लगाओ आग पानी में और कर दो झारखंड पॉलिटेक्निक को बाय बाय तूफानी में। तो क्वेश्चन नंबर 74 मुझे लग रहा है कि आपने आसानी से समझ रखा होगा। आइए 70 नंबर 3 चलते हैं। The power of accommodation of the eye usually decreases with aging. This condition is called as myopia, presbyopia, hypermetropia या एस्टिग्मेटिज्म। उम्र की बढ़ने के साथ मानव की सुविधा की शक्ति कम हो जाती है, इस स्थिति को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? निकट दृष्टि दोष, जरा दृष्टि दोष, दीर्घ दृष्टि दोष या दृष्टि वैषम्य, क्या कहा जाता है? तो जैसे जैसे हमारा उम्र बढ़ता है, जैसे जैसे तुम लोग, तुम लोग का उम्र बढ़ेगा कि नहीं, कि आज तुम ऐसा ही दिखोगे सब दिन बढ़ेगा, है ना? तो जैसे जैसे आपका उम्र बढ़ेगा, आपकी दृष्टि जो क्षमता होगी वो धीरे धीरे क्या हो जाती है, कमते चला जाती है। और उससे जो आपकी आंखों में दृष्टि दोष उत्पन्न होते हैं प्यारे मित्र, मेरे चाहने वाले झारखंड के नौजवान साथी, उसे बोलते हैं हम लोग, पता है क्या उसे बोलते हैं हम लोग? जरा दृष्टि दोष। यानी option number B will be the right answer of this question. Clear है कि नहीं? कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताओ। तुम्हारी क्लास तूफानी अंदाज में लेने वाला हूं, न रुकेंगे न रुकने देंगे, झारखंड पॉलिटेक्निक को पार करेंगे। कैसे? तो बोलो गुरुदेव ऐसे, कैसे ऐसे। 72, among the following colors which bends the most when white light undergoes dispersion is indigo, red, orange, yellow.
जब सफेद प्रकाश का प्रकीर्णन होता है तब निम्न में से कौन सा रंग सबसे ज्यादा झुकता है? तो हम लोग को पता है कि सबसे ज्यादा झुकता है कौन? वायलेट, है ना। तो भी आई होगा इसके बाद, इसके बाद कौन झुकेगा? इंडिगो, यानी कि option number A will be the right answer of this question. अगर पूछता सबसे कौन कम झुकेगा तो कम झुकता है कौन? रेड, है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 71 में आते हैं। ये है question number 71, the twinkling of a star is due to, तारे की टिमटिमाहट का कारण है वायुमंडलीय अपवर्तन, वायुमंडलीय विवर्तन, वायुमंडलीय प्रकीर्णन, वायुमंडलीय कणों के द्वारा प्रकाश का विकिरण, है ना। क्या इसका राइट आंसर होगा? Atmospheric refraction, atmospheric diffraction, atmospheric dispersion, scattering of light by the particles in the atmosphere. क्या इसका राइट होगा? तो तारे क्या हो रहे हैं? टिमटिमा रहे हैं, यानी कि चेंज इन पोजीशन की बात हो रहा है, यानी उसकी स्थिति में बदलाव की बात हो रही है। तो उसकी स्थिति में जब कभी भी बदलाव की बात होगी, मैंने बता रखा है क्या आंसर देंगे, तो बोलोगे गुरुदेव आप तो बताया था कि ऐसे क्वेश्चन में हम लोग आंसर देते हैं किसका, तो अपवर्तन का। अब देखिए अपवर्तन कहां पर लगा हुआ है, तो अपवर्तन लगा हुआ है ऑप्शन नंबर ए में, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं प्यारे मित्र। ये रहा क्वेश्चन नंबर 70। बोलता है कि the scattering of light by the colloidal particles is thermal effect, Balvin effect, Raman effect या टिंडल इफेक्ट। कोलाइडल कणों द्वारा प्रकाश का विकिरण है थर्मल प्रभाव, बाल्विन प्रभाव, रमन प्रभाव या थैडल प्रभाव। तो मेरे दोस्त जो कोलाइडल कणों का जो प्रकाश, कोलाइडल कणों के द्वारा जो प्रकाश का प्रकीर्णन होती है उसे बोलते हैं हम लोग टिंडल इफेक्ट, यानी option number D will be the right answer of this question. 69 पे आइए, 60, अरे 69 नहीं है, 68, अच्छा कोई बात नहीं, नंबरिंग मिस्टेक है। Power of the lens suggested by the ophthalmologist is plus two point five D, then, देखिए देन क्या, नेत्र विशेषज्ञ द्वारा लेंस की शक्ति प्लस टू पॉइंट फाइव डी बताई गई है, तो क्या है वो, है ना, ऑप्शन दे रखा है। देखिए अब मैं समझाता हूं, प्लस कितना है 2.5, है ना मेरे दोस्त। ये प्लस पावर क्या इंडिकेट करता है, प्लस जो है वो इंडिकेट कर रहा है कि ये कौन सा लेंस होगा, तो ये होगा उत्तल लेंस।
उत्तल लेंस होगा। ये लेंस कौन सा होगा? उत्तल लेंस। तो जहां जहां अवतल है उसे काट दीजिए। अब हम लोग को निकालना है फोकस, तो फोकस इज इक्वल टू होता है वन अपॉन पावर, ये निकल गया फोकस। अब बताइए पावर कितना है, तो one by two point five, two point five को हटाओ, यहाँ पर क्या आएगा दस, तो इसे चेंज कीजिएगा तो यह जाएगा दस बटा पच्चीस, पांच दूना दस और पांच पचे पच्चीस, यानी इसको सोल्व करने से आ गया दो बटा पांच। लेकिन ये किसमें आ गया? मीटर में, लेकिन सब किसमें है? सेंटीमीटर में। तो सेंटीमीटर में लाने के लिए सौ से क्या कर दो? गुना। तो पांच से काटोगे तो कितने बार में कट गया? बीस बार में। बीस गुना दो कितना हो गया? चालीस सेंटीमीटर। तो चालीस सेंटीमीटर होगा और होगा क्या? उत्तल लेंस। कहाँ पे चालीस सेंटीमीटर उत्तल लेंस लिखा हुआ है? तो चालीस सेंटीमीटर और उत्तल लेंस, यानी कि option number C will be the right answer of this question. क्या तुम समझ पाया मेरे दोस्त, मेरे नौजवान झारखंड के साथियों? लगा दो आग पानी में और झारखंड पॉलिटेक्निक को कर दो बाय बाय तूफानी में। तो बताइए क्या तुम्हें समझ में आ गया? यस गुरुदेव, आप लोग बोलोगे यस गुरुदेव। चलिए question number 67, the eye defect in which far point shifted near than infinity is, then infinity is, वह दृष्टि दोष जिसमें दूरस्थ बिंदु अनंत से निकट आ जाता है उसे क्या बोलेंगे? देखिए हम लोग का जो फार पॉइंट होता है वो इन्फिनिटी पे होता है, लेकिन हमारे आंखों में कभी-कभी कुछ ऐसे डिफेक्ट हो जाते हैं, ऐसे दृष्टि दोष हो जाते हैं प्यारे मित्र, कि वो जो हमारी फार पॉइंट है ना, जो दूरस्थ बिंदु है, वो अनंत से क्या हो जाती है? आगे आ जाती है, यानी कि निकट आ जा रही है। तो निकट जब आ जाएगी तो क्या बोलेंगे? निकट दृष्टि दोष, यानी option number D will be the right answer of this question. चलिए क्वेश्चन नंबर 66, एक व्यक्ति समाचार पत्र को सहजता से पढ़ने के लिए आंखों दूर से रखकर पढ़ता है। के लिए आंखों को दूर के रखता है, नहीं के लिए आंखों पढ़ने के लिए, पढ़ने के लिए एक व्यक्ति समाचार पत्र को सहजता से पढ़ने के लिए आंखों से होगा, दूर नहीं होगा, दूर नहीं, यहाँ पर आंखों हो जाएगा। क्या हो जाएगा मेरे दोस्त? आंखों से दूर रखकर पढ़ता है तो उसे क्या बोलेंगे? देखो तुम दूर रख के पढ़ रहे हो, इसका मतलब तेरा जो नियर पॉइंट है वो 25 सेंटीमीटर से दूर चला गया है। तो अगर तेरा नियर पॉइंट यानी निकट जो हम लोग का होता है स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम जो दूरी है वो 25 सेंटीमीटर है, और उससे अगर दूर चली जाएगी ना तो तुम किसी वस्तु को अपनी आंखों से दूर रख के पढ़ोगे, तो इसका मतलब क्या हो गया? तो ये दूर दृष्टि हो गया, क्योंकि हमारे निकट पॉइंट दूर चली गई है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर मूव करता हूं। क्वेश्चन नंबर पैंसठ, What is the colour of sky viewed from surface of the moon? चंद्रमा के धरातल से देखने पर आकाश का रंग क्या है? तो अगर तुम चंद्रमा से देखोगे तो आकाश का रंग कैसा दिखाई देगा? तो आप बोलोगे सर आकाश में जो आकाश का रंग है चंद्रमा से देखने पर काला दिखाई देंगे। ठीक है ना? अरे ठीक है ना, एक बात सुन लो। चलिए क्वेश्चन नंबर चौसठ पे आते हैं। A person requires a lens of power minus two point five zero D, तो where is his far point? एक व्यक्ति को zero minus zero point five zero D शक्ति के लेंस की आवश्यकता है, तो उसका दूरस्थ बिंदु कहाँ है, यानी उसकी फोकस पॉइंट बतानी है कहाँ होगी। तो पहले ये बताओ, जो हम लोग को एफ निकालना है तो एफ क्या होगा, वन अपॉन पी। तो ये हो गया वन, पी का मान कितना हो गया पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव को क्या लिखते हैं, तो हम लोग आधा लिखते हैं, पॉइंट फाइव को आधा। अब ये दो कहाँ चल जाएगा, ऊपर में, तो ये दो हो जाएगा। और ये जो आया वो किस में आया, मीटर में, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C will be the right answer of this question. कोई दिक्कत परेशानी है तुम्हें तो कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताओ, और ये बताओ कि मैं जो आज सेशन ले रहा हूं तुम्हें लग रहा है कि तेईस तारीख के जो एग्जाम हो, होंगे उसमें बहुत ही अहम रोल निभाने वाली है। अगर ऐसा है मेरे प्यारे मित्र, मेरे चाहने वाले, मेरे प्यारे बच्चे, तो कमेंट बनती है, और अगर कमेंट बनती है तो जल्दी से टाइप करके बताओ। चलिए क्वेश्चन नंबर 63 पे आते हैं। यहां देखिए क्वेश्चन नंबर 63, near point of an eye Suffering from long sightedness is, दूरदृष्टि दोष ग्रसित एक नेत्र का निकट बिंदु क्या होता है? दूरदृष्टि दोष है। इसका मतलब हमारी जो निकट बिंदु है वो 25 सेंटीमीटर से दूर चली गई है, यानी कि 25 सेंटीमीटर से क्या होगा? ज्यादा हो जाएगा। यानी option number C will be the right answer of this question. Clear है प्यारे मित्र? चलिए क्वेश्चन नंबर 62 में आते हैं। A pencil partially immersed in water appears to be displaced at the interference of interface of air and water. This is due to Tyndall effect, scattering, dispersion या रिफ्रैक्शन। जल में आंशिक रूप से डूबी एक पेंसिल वायु और जल के अंतरापृष्ठ पर प्रतिस्थापित प्रतीत होती है, यह किसके कारण होता है? टिंडल प्रभाव के कारण होता है, प्रकीर्णन के कारण होती है, विक्षेपण की वजह से होती है या अपवर्तन की वजह से होती है। तो देखिए हम डुबाए क्या है पेंसिल को, तो पेंसिल क्या दिखेगा मुझे? वो आपको क्या देखेगी? तिरछा दिखाई देगी, यानी कि उसकी पोजीशन में क्या आएगी? बदलाव आएगी, है ना मेरे दोस्त? तो पोजीशन में बदलाव आएगी तो क्या आंसर बोले थे देने के लिए? अपवर्तन, यानी इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? D will be the right answer of this question. चलिए ये रहा 61। लेंस की शक्ति लेंस की फोकस दूरी से किस प्रकार संबंधित है? How power of the lens is related to focal length of the lens. Focal length of the lens से किस प्रकार संबंधित है? तो बताइए लेंस की जो शक्ति है यानी कि जो पावर है वो फोकल लेंथ से कैसे संबंधित है? तो वन अपॉन एफ होता है। तो हम लोग लिखेंगे क्या? Option number B will be the right answer of this question, यानी वन बाई एफ से प्रत्यक्ष समानुपाती होती है। ठीक है मेरे प्यारे मित्र, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम का पूछा हुआ है। चलिए क्वेश्चन नंबर 60 में आते हैं और देखते हैं इसका क्या आंसर होगा। Which one of the following material can not be used to make a lens. निम्न में से कौन सा पदार्थ लेंस के लिए प्रयुक्त नहीं किया जाता है? अरे बताओ कौन सा पदार्थ है जो लेंस के लिए प्रयुक्त नहीं की जाती है? कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताइए। तो आपका आंसर होगा सर जल, यानी कि वाटर।
कांच यानी कि ग्लास, पीतल यानी कि ब्रास, इनमें से कोई नहीं। तो मेरे प्यारे मित्र, मेरे चाहने वाले, मेरे प्यारे बच्चे, जो आप लोग झारखंड पॉलिटेक्निक 2023 का पेपर देने जा रहे हो, उन सभी बच्चों को पता है कि सर पीतल का इस्तेमाल हम लोग लेंस बनाने के लिए नहीं करते। तो इस प्रकार इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 59 में आते हैं। किसी बिंब का वास्तविक तथा समान साइज का प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए बिंब को उत्तल लेंस के सामने कहां रखना चाहिए? तो कहां रखोगे? लेंस के मुख्य फोकस पर, फोकस दूरी की दुगनी दूरी पर, अनंत पर, या लेंस के प्रकाशिक केंद्र तथा मुख्य फोकस के बीच। Where should where should the object be placed in front of a concave convex lens to obtain a real and same size image? तो भाई उत्तल लेंस में अगर आप चाहते हो कि समान साइज का प्रतिबिंब बने, तब आपको वस्तु को रखना पड़ेगा फोकस दूरी के दुगनी दूरी पे। तो अब देखते हैं कहां पर लिखा हुआ है, तो फोकस दूरी के दुगनी दूरी पे, यानी option number B will be the right answer of this question मेरे दोस्त, है ना, है ना। तो जरा सा पानी उनी पी लेते हैं ना, यानी कि पांच मिनट बाद फिर से एकदम झकास तरीके से आऊंगा और फिर क्लास लूंगा, है ना। यानी दबा दबा के पढ़ाऊंगा और तुम्हें परसों का पेपर में दबा दबा के क्या करना है, कलर करना है। किसके साथ? तो ओएमआर और पेन के साथ। ये नहीं कि कुछ और समझ लेना, फलानमा के साथ नहीं, एकदम ओएमआर सीट और पेन के साथ, ठीक है। चलिए आइए सेशन को न लेट करते न वेट करते और जल्दी से पढ़ा के बर्बाद करते हैं। ये देखिए लिखा हुआ है कि a magnified imaginary image is formed by a by a क्या convex lens when the object is. उत्तल लेंस द्वारा आवर्धित काल्पनिक प्रतिबिंब तब बनता है जब वस्तु रहती है। कहाँ रहती बताइए? तो उत्तल लेंस है, लेंस के द्वारा बोल रहा है कि आवर्धित बनता है, काल्पनिक बनता है जब प्रतिबिंब को हम लोग रखते हैं कहाँ? तो लेंस के लेंस के प्रकाशिक केंद्र और फोकस के बीच में। तो भाई बताइए काल्पनिक यानी कि आभासी, तो कहाँ रखोगे? तो आभासी प्रतिबिंब करने के लिए फोकस और लेंस के बीच में रखना पड़ेगा, यानी option number B will be the right answer मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरे चाहने वाले, मेरे प्यारे बच्चे। जल्दी से चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, ना लेट करेंगे ना वेट करेंगे।
चलिए ये रहा क्वेश्चन नंबर संतावन। क्वेश्चन नंबर सत्तावन करता है कि the objective of a photographic camera is, photographic camera का अभिदृश्यक होता है, कैसा होता है अभिदृश्यक, इसके बारे में बताना है। अवतल दर्पण का होता है, उत्तल लेंस का होता है, अवतल लेंस का होता है, उत्तल लेंस का होता है या उत्तल दर्पण का होता है। तो फोटोग्राफी कैमरा में जो उसका अभिदृश्यक होता है वो होता है उत्तल लेंस का, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या, option number C will be the right answer of this question. मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरे चाहने वाले झारखंड के पॉलिटेक्निक एग्जाम देने वाले विद्यार्थी, आइए। लेंस जो बीच में मोटा एवं किनारों पर पतला होता है को कहते हैं, क्या कहते हैं? तो उसे उत्तल लेंस कहते हैं, अवतल लेंस कहते हैं, द्विफोकसीय लेंस कहते हैं या कांच का स्लैब कहते हैं, है ना। A lens which is thick in the middle and thin at the edges is called, क्या बोलते हैं? Convex lens, concave lens, bifocal lens, biconcave lens या ग्लास स्लैब। तो बीच में मोटा बोल रहा है और किनारों पर पतला की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है? बीच में मोटा और किनारों में पतला की बात। तो बीच में मोटा और किनारों पे पतला कौन होता है? उत्तल लेंस। उत्तल लेंस बोले तो कॉन्वेक्स लेंस, यानी option number A will be the right answer of this question. Okay my dear, ये रहा question number 55। When a ray of light enters from a rarer medium to a denser medium, है ना, the relation between the angle of incidence and the angle of refraction is, जब प्रकाश किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश करती है तो आपतन कोण एवं अपवर्तन कोण में क्या संबंध है? तो विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाएंगे तो बेटा नॉर्मल की तरफ झुक जाएगा, ये इसका मतलब आपतन कोण जो होगा वो अपवर्तन कोण से बड़ा होगा, यानी option number B will be the right answer of this question my dear students. क्या मजा आ रहा है तुम्हें? क्या मजा आ रहा है बताओ, मजा आ रहा है कि नहीं? जल्दी जल्दी से कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताओ मजा आ रहा है कि नहीं। चलिए अगला क्वेश्चन में पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, फिफ्टी फाइव हो चुका है ना, अब मैं 54 में आऊंगा क्योंकि उल्टा पढ़ा रहा हूं आप लोगों को। ये देखिए 54 है, क्या बोल रहा है कि the value of refractive index mu of, of a medium is, किसी माध्यम के अपवर्तनांक म्यू का मान होता है, तो म्यू का मान क्या होता है? साइन अपॉन साइन आर, यानी कि option number B will be the right answer of this question. Clear है मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरे चाहने वाले, ठीक है ना। इसी को बोलते हैं स्नेल्स लॉ। क्या बोलते हैं? स्नेल्स लॉ। क्लियर है? आइए देखा है पहली बार तुम्हारे आंखों में प्यार, ऐसे ऐसे कहाँ, यहाँ। आइए, कहता है कि the image formed when the object is placed between the optical center and F of the convex lens is, जब वस्तु उत्तल लेंस के प्रकाश केंद्र और F यानी कि फोकस के बीच रहता है तो प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? तो प्रकाश केंद्र और फोकस के बीच में रखोगे तो प्रतिबिंब दर्पण के उसी ओर बनेगा जिस दिन जिस तरफ हमने ऑब्जेक्ट रखा है। तो कैसा बनेगा? आभासी, आभासी सीधा और वस्तु से बड़ा बनेगा। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएंगे मेरे दोस्त? ऑप्शन नंबर हो जाएंगे option number C will be the right answer of this question. Clear है? आगे बढ़ते हैं। ये देखिए क्वेश्चन नंबर 52, arrange the following in increasing order of their absolute refractive index. निम्नलिखित को उनके पूर्ण अपवर्तनांक के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो भाई सबसे बढ़ते क्रम में यानी सबसे छोटा को पहले लिखना है, तो सबसे छोटा होता है जल का, उसके बाद किरोसिन का, उसके बाद कांच का, उसके बाद हीरा का। यानी option number A will be the right answer of this question my dear students. मजा आ रहा है कि नहीं? कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताओ। लगा देंगे आग पानी में और बना देंगे तुम्हारे पॉलिटेक्निक का फिजिक्स को तूफानी में, क्योंकि मैं करता हूं वादा और पढ़ाता हूं पहले से ज्यादा। चलिए आइए मेरे मित्र, आइए क्वेश्चन नंबर 51 पे आते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 51, a ray parallel to the principal axis after reflection from a concave mirror will passes through. अवतल दर्पण से परावर्तन के बाद प्रमुख अक्ष के समांतर एक किरण डॉट डॉट से होकर पास करती है। तो प्रिंसिपल एक्सिस, प्रिंसिपल फोकस कहां से पास करती है? तो प्रिंसिपल फोकस से पास करती है। यानी कि option number A will be the right answer of this question. Clear है? आगे बढ़ते हैं। ये रहा क्वेश्चन नंबर 50। कहता है the size of the image formed by a convex mirror when an object is placed at infinity is. जब एक वस्तु को अनंतता में रखा जाता है तो उत्तल दर्पण द्वारा निर्मित छवि का आकार होगा। उत्तल दर्पण है तो उत्तल दर्पण में जो भी प्रतिबिंब बनता है वो कैसा बनता है? वस्तु से छोटा बनता है। तो क्या होगा भाई मेरे दोस्त? बिंदु का आकार होगा, यानी कि पॉइंट साइज होगा, यानी कि option number A will be the right answer of this question. चलिए ये रहा क्वेश्चन नंबर 49।
The ratio of sine angle of incidence to the sine angle of refraction is a constant for a given pair of medium. This law is known as. दिए गए माध्यम युग्म के लिए अपवर्तन कोण की जया से आपतन कोण की जया का अनुपात स्थिर है। इस सिद्धांत को क्या कहा जाता है? तो इस सिद्धांत को कहते हैं स्नेल्स लॉ, ये यानी कि option number B will be the right answer of this question. Comment box में टाइप करके मुझे ये बताइए कि क्या आपको मैं जो भी ऑब्जेक्टिव करवा रहा हूं क्या समझ में आ रही है, मजा आ रहा है कि नहीं? कमेंट तो बनती है प्यारे मित्र। और जितने लोग नए आए हैं आज हमारे यूट्यूब चैनल पे, जितने लोग नए जुड़े हुए हैं वो एक बार वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और ज्यादा से ज्यादा लोगों दोस्तों को फॉरवर्ड करेंगे, तभी तो मजा आएगा। बिना मजा के कोई चीज है प्यारे मित्र? जल्दी से जल्दी बताओ, कमेंट करके बताओ, क्या कोई मजा का, बिना मजा का कोई चीज है? बताओ जल्दी से कमेंट बॉक्स में टाइप करके। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 48, which among the following has a larger refractive index? निम्नलिखित में से किसका अपवर्तनांक सबसे बड़ा है? सबसे बड़ा अपवर्तनांक किसका होता है, क्या तुम्हें पता है? सबसे बड़ा अपवर्तनांक होता है हीरा का, यानी option number C will be the right answer. जरा सा एक मिनट, एक मिनट मेरे दोस्त। तो चलिए क्वेश्चन नंबर आपको 47 पे आते हैं और आज की जो मैराथन क्लास है उसको आगे बढ़ाते हैं। क्वेश्चन नंबर 47 क्या बोल रहा है मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरे चाहने वाले? The effective diameter of the circular outline of a spherical lens is called. एक गोलाकार लेंस की वृत्ताकार रूपरेखा के प्रभावी व्यास को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? छिद्र यानी कि अपर्चर, दृष्टि केंद्र यानी कि ऑप्टिकल सेंटर, ध्रुव यानी कि पोल, प्रधान केंद्र बिंदु यानी कि प्रिंसिपल फोकस। तो एक गोलाकार लेंस की जो वृत्ताकार रूपरेखा होती है, है ना, उसके जो डायमीटर होता है उसे बोला जाता है हम लोग को क्या, उसे बोलते हैं अपर्चर, यानी कि option number A will be the right answer of this question. Question number 46 बताइए क्या आंसर होगा। The focal length of a plane mirror is, समतल दर्पण की फोकल लंबाई होती है। समतल दर्पण की फोकल लंबाई कितनी होती है? आप लोगों को सभी को मैं बताया था क्लासरूम में, जल्दी से कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताइए क्या होती है समतल दर्पण की फोकस लंबाई। तो मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरे चाहने वाले हैं, झारखंड के पॉलिटेक्निक तैयारी करने वाले विद्यार्थी, तो समतल दर्पण की फोकस लेंथ जो होती है वो अनंत होती है, यानी कि इन्फिनिटी होती है, इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C will be the right answer of this question.
क्वेश्चन नंबर आपको देखो 45, if इमे if magnification m, m equal to क्या है, प्लस 1.5, देन क्या है, तो प्लस का मतलब है कि इमेज जो बन रहा है वो सीधा बन रहा है, है ना, और कैसा बन रहा है, सीधा इमेज जो होता है वो आभासी होता है, सीधा होता है। और 1.5 मैग्निफिकेशन क्या है, एक से बड़ा, यानी वस्तु क्या बन रहा होगा, बड़ा बन रहा होगा। तो भाई एक तो बनेगा प्रतिबिंब का जो आकार होगा वो वस्तु के आकार से बड़ा होगा, वास्तविक प्रतिबिंब होगा, ये तो गलत है, प्रतिबिंब नहीं होगा। यहाँ देखो वस्तु का आकार डॉट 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 आभासी प्रतिबिंब नहीं, यहाँ पर ये जरा सा वस्तु का जो आकार है उससे क्या है, प्रतिबिंब का आकार बड़ा है, बिल्कुल सही है, आभासी बनेगा, बिल्कुल सही, यानी option number C will be the right answer of this question my dear students, है ना। तो मैग्निफिकेशन अगर एक से ज्यादा है तो आपको ये समझना है कि इमेज क्या बन रहा होगा, वस्तु से बड़ा बन रहा होगा। और अगर मैग्निफिकेशन एक है तो समझ जाना वस्तु का जो साइज है वही साइज है किसका, प्रतिबिंब का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर लेके बढ़ता हूं, क्वेश्चन नंबर 44। ये देखिए क्वेश्चन नंबर 44 है, लिखा है कि from the following phenomenon which one can not be explained by assuming light always travel in a straight line. निम्नलिखित घटनाओं में से कौन सी व्याख्या इस अवधारणा के साथ नहीं की जा सकती है कि प्रकाश सदैव सीधी रेखा में चलता है? तो भाई हम लोग लाइट में पढ़े हैं, अपवर्तन क्या होता है ये तो पढ़े हैं, परावर्तन भी पढ़े हैं, विवर्तन भी पढ़े हैं, लेकिन क्या पार, पार है ना, पारगमन पढ़ते हैं? नहीं। तो इस चीज को आपको नहीं कर पाएगा, यानी कि इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो option number D will be the right answer of this question my dear student. ये देखिए क्वेश्चन नंबर 43 है, what is the nature of the image obtained from surface of the spoon plugged outward and to what type we can approximate it do? चम्मच के बाहर की ओर उभरे हुए पृष्ठ से प्राप्त प्रतिबिंब की प्रकृति क्या होगी और इसे कौन से प्रकार के दर्पण के निकट माना जाता है? उभरा हुआ है, है ना, उभरे हुए तल से हम लोग क्या ले रहे हैं, रिफ्लेक्शन, है ना, यानी अंदर की ओर क्या है, रंगा हुआ, तो अंदर की ओर रंगा है, इसका मतलब क्या है, वो उत्तल दर्पण है। उत्तल दर्पण में जो प्रतिबिंब बनता है वो कैसा बनता है, है ना, सीधा बनता है और उत्तल दर्पण होगा, यानी option number C will be the right answer of this question.
Question number 42, an object is kept at infinity distance, अनंत पे रखा जाता है, produce a bright and sharp image on the screen kept at a distance x in front of concave mirror, then x is equal to। अनंत दूरी पर रखी एक वस्तु अवतल दर के दर्पण के समक्ष x दूरी पर रखे पटल पर एक स्पष्ट और दीप्त प्रतिबिंब बनाती है, तो x बराबर क्या होगा? तो बताइए x बराबर क्या होगा, है ना, इक्वल है ना, अनंत पे रखा हुआ है, अनंत पे रखा हुआ है ना, अनंत दूरी पर रखे एक वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनता है, फोकस पे बनता है। तो वो क्या होगा, दर्पण के फोकस दूरी के बराबर होगा। कौन, उसका x, x जो है ना, है ना, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका नंबर सी। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ता हूं। क्वेश्चन नंबर ये हमारा क्या है, 41। तुम लोग मजा दो यार, लगा कमेंट बॉक्स में टाइप करो कि इसका सी होगा, बी होगा, डी होगा, ऐसे ऐसे कमेंट करोगे तब ना मजा आएगा। तुम लोग केवल शांति से पढ़ रहे हो, अरे आंसर जानते हो तो आंसर भी टाइप करके बताओ कि सर 41 का ये होगा, 42 का ये होगा, तब ना मजा आएगा। तुम केवल शांत हो गए यार, तुम्हारी उम्र ही नहीं शांत होने वाली है और तुम शांत हो गए, मजा आएगा क्या? नहीं, जानते हो तो आंसर दो। To get virtual image of an object by a concave, the object should be placed at। एक अवतल द्वारा एक वस्तु का आभासी प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए वस्तु रखी होनी चाहिए कहाँ? वक्रता केंद्र पर, वक्रता केंद्र और मुख्य फोकस के बीच, मुख्य फोकस पर या मुख्य फोकस और ध्रुव के बीच। Centre of the curvature, between centre of curvature है ना, and principal focus, principal focus या between principal focus and pole. तो अवतल दर्पण में आभासी प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए हम लोग क्या रखते हैं, आपको मुख्य फोकस में रखते हैं, नहीं, मुख्य फोकस और पोल के बीच में रखते हैं, यानी option number D will be the right answer of this question. Next question number 40, what type of mirror is used to get virtual and erect image always? सदैव आभासी और सीधा प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए किस प्रकार के दर्पण का प्रयोग किया जाता है? तो हमेशा आप क्या चाहते हो, आभासी, और क्या चाहते हो, सीधा प्रतिबिंब प्राप्त करना। तो आभासी और सीधा प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं उत्तल दर्पण का, यानी option number B will be the right answer of this question.
क्वेश्चन नंबर उनचालीस मेरे प्यारे मित्र, प्रतिबिंब की प्रकृति होती है, the nature of image is. तो प्रतिबिंब आभासी भी होता है और प्रतिबिंब वास्तविक भी होता है, तो दोनों नेचर होते हैं, तो इसलिए राइट आंसर क्या हो जाएंगे? Option number C will be the right answer of this question. चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग लेते हैं 38 और देखते हैं क्या आंसर है। The size of an image is always smaller than the that of an object is. प्रतिबिंब का आकार हमेशा वस्तु के आकार से छोटा होता है, तो वस्तु के आकार से छोटा होता है तो दर्पण कौन सा होगा? वो उत्तल दर्पण होगा। इसका राइट आंसर क्या होगा? इसको राइट आंसर होगा उत्तल दर्पण। कौन सा दर्पण? उत्तल दर्पण, यानी कि option number A will be the right answer of this question. 37, if the magnification of the image of an object is negative, magnification क्या है? निगेटिव है, then what will be the nature of image of that image. यदि किसी बिंब का प्रतिबिंब का आवर्धन क्या है? ऋणात्मक है, तो उस प्रतिबिंब की प्रकृति क्या होगी? मैंने बोला था कि अगर, अगर, अगर क्या, अगर तेरा मैग्निफिकेशन क्या आ रहा हो, अगर तेरा मैग्निफिकेशन निगेटिव हो, तो आपको ये समझना है कि इमेज कैसा बनेगा? रियल। रियल का मतलब होता है वास्तविक। क्या बनेगा मेरे दोस्त? वास्तविक। तो देख लो कैसा बनेगा, तो वास्तविक बनेगा, और वास्तविक प्रतिबिंब हमेशा क्या होता है? उल्टा, यानी option number A will be the right answer of this question. चलिए क्वेश्चन नंबर 36, इस दर्पण का उपयोग सामान्यतः वाहनों का पश्च दृश्य दर्पण के रूप में किया जाता है। समतल दर्पण, अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण या इनमें से किसी नहीं। पश्च दृश्य दर्पण यानी कि रियर व्यू मिरर, जिसे हम लोग बोलते हैं साइड मिरर के रूप में। तो साइड मिरर के रूप में इस्तेमाल क्या होता है? तुम लोग तो कितने बार आंसर दे चुके हो, इसका क्या आंसर होगा? उत्तल दर्पण, यानी कि option number C will be the right answer of this question. 35 बताओ, in which of the following medium the speed of light is maximum. निम्न में से किस माध्यम में प्रकाश की चाल अधिकतम है? किसमें अधिकतम है मेरे प्यारे मित्र बताइए तो। आप लोग सभी को पता है कि मैं क्लासरूम में सारा का सारा कॉन्सेप्ट करवाया है, कैसे? एकदम इज्जत के साथ, कैसे? एकदम इज्जत के साथ करवाया है मेरे दोस्त। तो तुम भी जरा सा इज्जत के साथ आंसर दे दो। क्या आंसर होगा भाई? सबसे ज्यादा चाल होता है किसमें? तो सबसे ज्यादा चाल इसमें होगा हवा में। ठीक है, आइए 34 क्या बोल रहा है कि which of the following mirror has positive focal length. निम्न में से किस दर्पण की फोकस दूरी धनात्मक होती है? धनात्मक फोकस यानी एफ का मान क्या बोला है? पॉजिटिव। तो ये पॉजिटिव होता है किसका? तो बोलोगे उत्तल दर्पण का। और उत्तल दर्पण बोले तो, तो बोलोगे सर कॉन्वेक्स मिरर का।
अब ये कहां पर है? तो option number B will be the right answer of this question. ये सब क्वेश्चन झुनझुन्ना है बेटा, झुनझुन्ना, जिसके साथ तुम सुबह भी खेलोगे शाम भी खेलोगे। ये क्या है? तो बोलना सर झुनझुन्ना है, जो तुम्हारे झारखंड पॉलिटेक्निक के एग्जाम में आने वाला है। Which of the following mirror is used in the headlight of a car? किसी कार का अग्रदीप में प्रयुक्त दर्पण निम्न में से कौन सा होता है? तो गाड़ी के जो हेडलाइट होते हैं उसमें जो लगा दर्पण होता है वो कौन सा होता है? तुम लोग थोड़ा देर पहले आंसर दिया था ना, कौन सा होता है बताओ? तो होता है अवतल दर्पण, यानी कि राइट आंसर क्या होगा? Option number A will be the right answer of this question. ये देखिए बत्तीस number, virtual image formed by a convex mirror is, उत्तल दर्पण से बना काल्पनिक प्रतिबिंब होता है क्या? तो काल्पनिक प्रतिबिंब है कौन सा बात हो रहा? उत्तल दर्पण। उत्तल दर्पण में कैसा इमेज बनता है? सीधा, काल्पनिक और वस्तु से छोटा। तो सीधा और छोटा यानी ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी, छोटा होता है। हासित का मतलब होता है छोटा। थर्टी वन में आइए मेरे दोस्तों, मेरे चाहने वाले मेरे बच्चे। और concave mirror gives real inverted and same size image if the object is placed. अवतल दर्पण के सामने वस्तु को कहाँ रखा जाए ताकि प्रतिबिंब उल्टा, वास्तविक और समान आकार का बने, है ना? कहाँ रखोगे कि इमेज जो है वो रियल बनेगा, वास्तव रियल बनेगा यानी कि वास्तविक बनेगा, उल्टा बनना चाहिए और सेम साइज का बनना चाहिए। तो तुम्हारा आंसर होगा सर सी पे रखेंगे, यानी रेडियस ऑफ कर्वेचर पे रखेंगे, है ना, सेंटर ऑफ कर्वेचर बोल सकते हो, यानी option number C will be the right answer of this question. Question number तीस बताइए क्या आंसर होगा? Focal length of a plane mirror is, focal length क्या होता है प्लेन मिरर का? इन्फिनिटी होता है, यानी ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए नंबर हो जाएगा। नो लेट नो बेट, लगाओ आग पानी में और बनाओ पॉलिटेक्निक का फिजिक्स तूफानी में, ऐसे कैसे ऐसे कैसे ऐसे। Which mirror is used for shaving, दाढ़ी बनाने के लिए कौन सा दर्पण प्रयुक्त होता है? तो दाढ़ी बनाने के लिए हम लोग दाढ़ी बनाते समय क्या चाहते हैं कि हमारा चेहरा बड़ा बड़ा दिखाई दे, तो बड़ा इमेज किसमें बनता है? तो बोलोगे अवतल दर्पण में। तो यहाँ पर क्या होगा, दाढ़ी बनाने के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं कौन सा? अवतल दर्पण, यानी option number C will be the right answer of this question. Question number अट्ठाईस, speed of light in air in comparison of vacuum. Vacuum के कंपैरिजन में एयर में पूछा है स्पीड, तो क्या होगा? वायु में प्रकाश की चाल निर्वात की अपेक्षा क्या होती है? तो निर्वात में तो सबसे ज्यादा होता है, तो वायु में क्या होगा? कम होगा। कम कहाँ लिखा हुआ है? ऑप्शन नंबर ए में, इसलिए राइट आंसर क्या हो जाएगा प्यारे मित्र? Option number A.
चलिए क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, speed of light in different medium is, प्रकाश की चाल विभिन्न माध्यम में क्या होती है? तो प्रकाश की जो चाल होती है वो विभिन्न माध्यमों में अलग अलग होती है। यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा क्या? Option number B will be the right answer of this question. Question number 26 बोल रहा है कि which of the following relations between focal length F and radius of curvature R of a concave mirror is correct. तो हम लोग जानते हैं कि एफ बराबर होता है क्या? आर बाई टू। तो मेरे दोस्त आर बराबर क्या हो जाएगा? आर बराबर हो जाएगा टू एफ। अब देख लो आर बराबर कहाँ पर टू एफ लिखा हुआ है, तो आर बराबर टू एफ यहाँ कहाँ पर लिखा हुआ है? Option number B will be the right answer of this question. Question number 25, focal length of a concave mirror is, अवतल दर्पण की फोकस दूरी होती है। अवतल दर्पण पूछा है तो अवतल दर्पण की फोकस दूरी कैसी होती है? तो आप लोग सभी को पता है मेरे दोस्त, क्योंकि थोड़ा देर पहले आपने आंसर दिया था। अवतल दर्पण की फोकस दूरी निगेटिव होती है, यानी option number A will be the right answer of this question. Question number 24, अब मात्र 24 बचा है, 24 को उड़ा देना है, एकदम उड़ा देना है। आज तुमको कम से कम 1000 क्वेश्चन करवाऊंगा। Image formed in a convex mirror is, convex mirror उत्तल दर्पण में प्रतिबिंब बनता है, कैसा बनता है उत्तल दर्पण में? तो उत्तल दर्पण में सीधा बनता है और आभासी बनता है और वस्तु से छोटा बनता है। तो सीधा और आभासी, तो यहाँ पर क्या आंसर हो जाएगा? Option number B will be the right answer of this question. 23 में आइए, दर्पण का सूत्र है, मिरर्स फॉर्मूला क्या होता है? तो होता है one by V plus one by U equal to one by F, यानी कि option number A will be the right answer of this question. चलिए आगे बात है, question number 22, how many laws are there of reflection of light, प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम है? तो इसका क्या आंसर हो जाएगा? दो नियम है। Option number B will be the right answer of this question. Question number 21 कहता है कि the relationship between the diameter D of the reflecting surface of concave mirror and its focal length F is, अवतल दर्पण के परावर्तक पृष्ठ के व्यास डी एवं उसकी फोकस दूरी एफ में संबंध है, यानी डी और एफ में क्या संबंध है? तो हम लोग जानते हैं कि जो आर होता है वो होता है 2 गुना एफ। क्या मेरे दोस्त होता है? 2 गुना एफ होता है।
अगर इसको मैं दो से गुना कर दूं तो इधर भी दो से गुना करना पड़ेगा, तो ये क्या हो जाएंगे टू आर, और ये क्या हो जाएंगे फोर एफ। अब बताओ इस टू आर को क्या बोलेंगे, डायमीटर, त्रिज्या का डबल क्या होता है, डायमीटर होता है। डी बराबर क्या हो जाएगा, तो डी बराबर हो जाएगा फोर एफ, यानी ऑप्शन नंबर जो भी आपका है वो क्या होगा, राइट आंसर होगा, और option number B will be the right answer of this question मेरे दोस्त, मेरे भाई और मेरे चाहने वाले सुपर बच्चे। क्वेश्चन नंबर बीस, where an object is placed in front of a concave mirror so that the image is formed behind the mirror. अवतल दर्पण के सामने वस्तु कहाँ रखने पर प्रतिबिंब दर्पण के पीछे बनता है? तो दर्पण के पीछे प्रतिबिंब बनाना है, यानी कि पी और एफ के बीच में रखिए। और क्या, तुम लोग तो कितने बार इसका आंसर दे चुके हो, दे चुके हो कि नहीं, कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताओ। क्वेश्चन नंबर उन्नीस कहता है कि in a motor vehicle a mirror is placed in front of the driver is. Motor गाड़ी में ड्राइवर यानी कि चालक के सामने लगा दर्पण क्या होता है? तो मैंने बताया था कि जो ड्राइवर है उसके पास में जो लगा हुआ मिरर होता है वो होता है उत्तल दर्पण। तो उत्तल दर्पण कहाँ है? Option number B will be the right answer of this question. चलिए क्वेश्चन नंबर अठारह, which mirror is used as a shaving mirror. हजामती दर्पण के रूप में किस दर्पण का उपयोग होता है? तो हजामत बनाने में, हजामत मतलब कि दाढ़ी बनाने में, दाढ़ी बनाते समय हम क्या चाहते हैं कि हमारा चेहरा बड़ा दिखाई दे, तो चेहरा अगर बड़ा दिखाई दे तो उसके लिए यूज करना पड़ेगा क्या? तो बोलोगे सर अवतल दर्पण, यानी option number A will be the right answer. सत्रह, और ये क्वेश्चन नंबर कितना है सत्रह, और होगा हल्का सा खतरा। The focal length of a concave mirror is, अवतल दर्पण की फोकस दूरी क्या होती है? कितने बार बताया हूं, ये दो क्वेश्चन दो तीन बार आ गया ना मेरे दोस्त, कोई बात नहीं। अवतल दर्पण की फोकस दूरी क्या होती है? निगेटिव होती है। Option number C will be the right answer. Yes, the diameter of the circular boundary line of the reflecting surface of a spherical mirror is called. गोलीय दर्पण के परावर्तक पृष्ठ की वृत्ताकार सीमा रेखा का व्यास कहलाता है। तो क्या कहलाता है? ये भी क्वेश्चन दो बार आ चुके हैं, है ना मेरे दोस्त। इसे कहते हैं अपर्चर, यानी कि option number D will be the right answer of this question. Question number पंद्रह, how many times is the focal length of a spherical mirror of its radius of curvature, है ना। गोलीय दर्पण का फोकसांतर उसकी वक्रता त्रिज्या का कितना गुना गुना होता है? तो भाई हमसे पूछा है कि गोलीय दर्पण की फोकसांतर यानी एफ, एफ होता है क्या? आधा, और ये क्या होता है? आर, है ना। तो फोकस जो होता है वो वक्रता त्रिज्या का कितना होता है? आधा होता है। तो इसका राइट क्या आंसर हो जाएगा? आधा, और ये option number B will be the right answer of this question.
आइए प्यारे मित्र क्वेश्चन नंबर चौदह देखते हैं। The image formed by a convex mirror is always, उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब सदैव होता है। उत्तल दर्पण में सदैव कैसा प्रतिबिंब बनता है प्यारे मित्र? तो आप बोलोगे सर उत्तल दर्पण में हमेशा जो प्रतिबिंब बनता है वो सीधा बनता है, यानी option number D will be the right answer. Question number तेरह, which mirror is used by the dentist to see the magnified image of the patient's teeth? दंत विशेषज्ञ किस दर्पण का उपयोग मरीजों के दांतों का बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए करता है? प्रतिबिंब बड़ा दिखना है तो क्या लगाना है? अवतल दर्पण, यानी राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B will be the right answer. Next, ठीक है, what is the speed of light in vacuum? निर्वात में प्रकाश की चाल क्या होती है? आप लोग सभी को पता है, कितने बार तो आप लोगों ने आंसर दिया है, तो एक बार इस बार भी कमेंट बॉक्स में टाइप करके आंसर बता दो कि निर्वात में प्रकाश की चाल क्या होगा। तो इसका राइट आंसर होगा option number A will be the right answer, यानी three into ten to the power eight metre per second. लीजिए ग्यारह number, the law of reflection is determined by, परावर्तन के नियम से निर्धारित होता है क्या? परावर्तन के नियम से क्या निर्धारित होता है कि आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होते हैं, अपवर्तन कोण के बराबर होता है, विचलन कोण के बराबर नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, आपतन कोण और परावर्तन कोण क्या होते हैं प्यारे मित्र? बराबर होता है। यह है क्वेश्चन नंबर दस, rays of light travel in, प्रकाश की किरणें गमन करती है किसमें? सीधी रेखा में, टेढ़ी रेखा में, किसी भी दिशा में, ए एन में से कोई नहीं। मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरे चाहने वाले, जब आप लोग मेरे से क्लास किए होंगे तो आपको इंट्रोडक्शन में ही हम बताते हैं कि प्रकाश की जो प्रकाश जो होती है वो सीधी रेखा में चलती है। इसका राइट आंसर क्या होगा? Option number A will be the right answer. ये रहा क्वेश्चन नंबर नौ, the reflecting surface of search light is. तो मैंने आप लोग को बताया था सर्च लाइट का परावर्तक सतह होता है, गाड़ी का हेडलाइट है ना, बताया था मेरे दोस्त, टॉर्च हो गया, सर्च लाइट होगा, है ना, ये सब सबों में इस्तेमाल होने वाले जो दर्पण होते हैं वो होते हैं अवतल दर्पण, यानी कि इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? B number. Next question number आठ, which mirror is used for shaving? हजामत के लिए किस दर्पण का उपयोग होता है? हजामत का मतलब होता है दाढ़ी बनाना, तो दाढ़ी जब बनाते हैं तो हम चाहते हैं कि हमारा फेस क्या दिखे, बड़ा, और बड़ा फेस दिखने के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं अवतल दर्पण, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा option number B will be the right answer. चलिए क्वेश्चन नंबर सात में आते हैं। कहता है the type of mirror used by dentist to see larger image of the teeth of the patient is.
दंत चिकित्सक द्वारा रोगियों के दांतों की बड़ी छवियों को देखने के लिए उपयोग किए जाने वाले दर्पण का प्रकार क्या है? दर्प कहता है कि बड़ा छवि, छवि बड़ा बनाना यानी इमेज बड़ा बनाना, तो इमेज बड़ा, बड़ा बनाना है तो तुम्हें यूज करना पड़ेगा कॉनकेव मिरर, जिसे हम लोग बोलते हैं नतोदर, यानी option number A will be the right answer of this question. मेरे dear students, no let no wait, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। The imaginary line passing through the centre of curvature and pole of a spherical mirror is, एक गोलाकार दर्पण की वक्रता केंद्र और ध्रुव से होकर, वक्रता केंद्र और ध्रुव से होकर गुजरने वाली काल्पनिक रेखा क्या है? एक ऐसी लाइन खींचा गया है जो गोलाकार दर्पण की वक्रता केंद्र और फोकस से होकर क्या कर रही है, गुजर रही है। तो ऐसी रेखा को हम लोग क्या बोलते हैं, यहां से यहां गुजर रही है। तो प्रधान केंद्र बिंदु प्रिंसिपल है, तो ये सब क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल एक्सिस, यानी option number, option number B will be the right answer of this question. Next, the imaginary line passing through the centre of curvature and pole of a spherical mirror is, एक गोलाकार दर्पण की वक्रता केंद्र और, अरे अरे ये तो वही क्वेश्चन है, ये तो वही क्वेश्चन है मेरे दोस्त। क्वेश्चन नंबर छह, क्वेश्चन नंबर पांच में आइए। To get powerful parallel beam of light headlight of a vehicles have, प्रकाश की शक्तिशाली समांतर किरणपुंज प्राप्त करने के लिए वाहनों की हेडलाइट में क्या होता है? तो वाहनों के हेडलाइट में होते हैं अवतल दर्पण, यानी इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number B will be the right answer of this question. Question number four, जो बहुत है क्या तुम लोग जानते हो, खोर, क्या है फोर, बहुत है खोर। Select the correct option from the following about nature and distance of the image found by a plane mirror. Plane mirror में क्या होता है? तो प्लेन मिरर में क्या बनता है, आभासी और सीधा प्रतिबिंब बनता है। आभासी बनता है, आभासी, आभासी और सीधा तो है, लेकिन दर्पण के पीछे वस्तु की दूरी समान है। Yes, option number B will be the right answer of this question. ठीक है, क्वेश्चन नंबर तीन पे आइए। कहता समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होता है। समतल दर्पण में कैसा होता है? वस्तु के आकार से दुगना, ये तो गलत है। वस्तु के आकार का आधा होता है, बिल्कुल गलत है। वस्तु के आकार के बराबर होगा, बहुत बढ़िया। और फिर उल्टा होता है, ये बहुत बढ़िया, यानी कि तीन और चार आंसर सही होगा। नहीं, option number C will be the right answer of this question. Question number दो, एक समतल दर्पण द्वारा निर्मित छवि हमेशा ऐसी होती है। Image formed by a plane mirror is always. Plane mirror में जो इमेज बनता है वो कैसा बनता है? आभासी और खड़ा। खड़ा का मतलब सीधा, यानी कि प्लेन मिरर में, यानी option number A will be the right answer of this question. चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन लेते हैं इसको सेशन का लास्ट क्वेश्चन क्या है? समतल द्वारा बना प्रतिबिंब होता है। समतल दर्पण द्वारा जो बना प्रतिबिंब होता है वो कैसा होता है?
तो इमेजिनरी होता है। नहीं, option number A will be the right answer. तो मेरे दोस्त, मैंने 84 क्वेश्चन का एक सेशन लिया हूं जो आपके झारखंड पॉलिटेक्निक जो 30 अप्रैल को एग्जाम होने वाली है, इसमें अहम भूमिका निभाने वाली है। तो आपका काम क्या है, शुरू से अंत तक देख लेना बेटा। फिजिक्स में इससे बाहर कुछ और आने वाला नहीं है। मैं थोड़ी देर बाद और भी क्लास लेने वाला हूं। आज इतना एमसीक्यू करवा दूंगा बेटा कि तुम अगर कर लिए तो पास हो जाओ एकदम hundred percent. Thank you, bye bye, मिलते हैं अगली क्लास में।